जैसे दूदी भुपणा बहुत अग्वुत है ऐसे ही एक बहुत अच्छी आउशद है स्वैंपाग जरो वो भी बहुत अग्वुत है उसका नाम है हड़ा हंदी बहुत अग्वुत है अगर गले का खोई भी तरास हो गया खासी होती है बार बार खासी होती है सर्दी होती है बार बार सर्दी होती है बच्चों को कई बार वो टॉंसिलाइटिस हो जाता है दर्द होता है टॉंसिंस का ये गले के सभी तरास की सबसे अच्छी आउशद है हड़ा हड़ा लेने के लीके कुलत को हुआ हैं। या गरम दूद में डालते ही। दूसरा तरीका घरत सापनी हिए और मद मिलाके लोते ही है। मैंने आपको कहा बार बार खांसी आती है बार बार सरधी होती है बार बार जुपाम होता है ये सभी के लिए आउशदी है खड़त. बच्चों को टॉंसील की जितनी भी तकलीफ है उसकी सबसे अच्छी आउशद है हड़त. टॉंसिलाइटिस की तकलीफ में भी आप दॉक्टर के पास जाएंगे वो तुरन कहेगा ओपरेशन कराओ बच्चों के टॉंसिल काटके निकालो कभी मत कराना उनको थोड़े दिन हड़त देंगे हमेशा के लिए टॉंसिल की तकलीफ खतब हो देगे और ज्यादा टॉंसिल की तकलीफ है कुछ बच्चों को तो सूखी हड़त जो होती है पाउडर के रूप में उसको सीधे गले में डाल दीजे अंदर चम्मच में हड़त भरिए गले के अंदर तक चम्मच ले जाईए और छोड़ दीज़ पस पास साथ मिनट में लार के साथ मिलकर वो अपने आप नीचे उतर जाएगी और हफ़ते में दो बार भी आपने अरसा किया तो हमेशा जलिए टॉंसिल की तकलीफ बच्चों की खतर हो जाए यही हड़त रक्त का भी शोधन करती है निये में तुरूप से हड़त का धूद आप पीते रहे या बच्चों को हड़त का धूद पिलाते रहे तो रक्त में कभी भी कोई दोश नहीं आता रक्त में कोई विकार नहीं आता और रक्त विकार ना हो तो शरीर में कोई रोग नहीं आता और रहाद एंटी वाइरल एंटी बायोतिक एंटी पाइरोतिक एंटी इंकलमेटरी बाँच पुर एक साथ नहीं कहीं चोट लग गई है तुरंत रगाद दिजिए फून बंद हो जाए और जिनके शरीर को यह बात को आप गंवीरता से और ध्यान से सुने, जिनके शरीर को रंग साफ करना है, आपको ऐसा लगता है कि आपका रंग थोड़ा डार्क है, थोड़ा ब्लेक है, थोड़ा काला है, आप थोड़ा गोरा होना चाहते हैं, रंग साफ करना चाहते हैं, तो तो हरत से अच्छी कोई वस्त४ूरी दुनिया में में जिनको रंग अच्छा करना है अपने शरीर का नियमित रूपSend theta नूद में डालके नहीं तो पानी। में डालके नहीं तो मढद मिलाके रंग नियमित रूप से आपका सात होता जाएए दुनिया में जो काम कभी भी फेर न लवली नहीं कर सकती वो हड़त कर से वो ही आधा चमछ नेमित रूप से लेना पड़ेगा ज़्यादा दिन तक लेना पड़ेगा फेर न लवली तो कुछ नहीं करती मैंने फेरेल लबली को लगा के देखा एक मशी को चार साल रिगण रिगण के वो मशी अभी भी काली की काली इसलिए फेरेल लबली तो कुछ भी नहीं करते यह बकवास है और टीवी में बोगस जाहिरा थे और महेंगी इतनी आती है फेरेल लबली 25 ग्राम 40 रुपई की तो हिसाब निकालेंगे तो 1600 रुपई किलो आती अभी 1600 रुपई किलो की फेरेल लबली लाएं उससे अच्छा है 20-25 रुपई किलो हड़ ले आई उसकी ताकत बहुत है और आपको एक और महीची देता हूँ जिनको शरीर की तकीफ ऐसी है कि सूरी के प्रकाश में थोड़ा भी निकलें तो त्वचा में जलन होने लगती है इन सब लोगों को मेरी विंती है कि हड़ब लगाए हडब लगाके आप बाहर निकलिए कभी भी तो चामें जलन नहीं होगी संबर्न कभी भी नहीं होगा सन स्ट्रोक कभी नहीं है और ऐसे लोग जिनको जीवन में भ्रमचरी का पालन करना है अपने शरीर की शक्ति और वीरिको सुरक्षित रखना है वो नियमित रूप से हड़त खाएं तो भ्रमचरी को बहुत अच्छ से सुरक्षित रख सकी है और इसी हड़त का अध्वुत उपयोग है दुनिया की सबसे खतरनाग भीमारी जो किसी ऑउशत से ठीक नहीं होती है वो हड़त से ठीक होती है और उसका नाम है कैंसर आप माहिती है आपको हड़त अमेरिका में पेटेंट करा लिए अमेरिका सरका सब्सक्राइबर यह एक हड़त कहती है थाई हडत कहते हैं आंपा हड़त कहते हैं ताजा हड़त अजो खेत में without write सीधे आती है उस हड़त की चट्पी बनाएं उसमें से रस निकलता है वो रस कैंसर के रूप में काम आता है कैंसर के किसी भी बरीज को जिसको गले का कैंसर है पोट का कैंसर है आहार मली का कैंसर है ऐसे किसी भी कैंसर के बरीज को हड़त का रस मत बिला के देंगे तो कैंसर में बहुत तेज काम करती है अभी तक जितनी रिसर्च होई है दुनिया में हड़त पर उन रिसर्च का ये कहना है कि हड़त में कर्क्यूमिल नाम का एक केमिकल है जो कैंसर को ठीक करने की ताफ़त रहता है और ये सिर्फ भारती हड़त में ही है और दुनिया के किसी देश की हड़त में नहीं है पाकिस्तानी हलत में यह नहीं है बंग्ला देशी हलत में नहीं है भारत की हलत में है तो हलत आप ज़र्ब було रखी ताजा हरत मिलें, और घर में कोई कैंशर का मरीज हो तो उस का रस्रिकाल के फोड़ा मद मिलाके उसको नेमित रूप से पिला को देते हैं. झाल झाल झाल